Hello friend, तो इस वीडियो में I C S E board class ninth का चैप्टर नंबर बाईस ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो की एक्सरसाइज बाईस बी का क्वेश्चन नंबर फोर सॉल्व करेंगे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं और सॉल्व करते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पर मैंने question number four note down कर लिया है। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में दिया है, in the given figure triangle A B C is right angled at B, D is the foot of the perpendicular from B to A C. Given to given date B C is equal to three centimeter and A B is equal to four centimeter. Find. Part one में हमें देखिए टेन एंगल डी बी सी और पार्ट टू में हमें sine angle D B A की वैल्यू फाइंड करके बतानी है। तो चलिए पहले हम लोग इसे पार्ट वन के लिए सॉल्व करेंगे। तो देखिए पार्ट वन में हमें टेन के साथ में जो एंगल दिया है एंगल डी बी सी दिया गया है। तो आइए यहाँ पर से हमें डी बी सी एंगल देखते हैं। तो मैं इसे डी बी सी एंगल को हाईलाइट करता हूँ। तो फ्रेंड ये मैंने यहाँ पर एंगल डी बी सी को हाईलाइट किया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर से ये मैंने हाईलाइट कर दिया है। तो अब हमें टेन एंगल डी बी सी की वैल्यू फाइंड करके बतानी है। तो भाई कैसे फाइंड करेंगे, देखिए क्या करेंगे, पहले ये जो एंगल डी बी सी है इस एंगल डी बी सी को किसी भी एंगल ए या फिर सी, एंगल सी या फिर एंगल ए के इक्वल में प्रूफ कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए एक बड़ा भी ट्रायंगल है ए बी सी, ये ट्रायंगल ए बी सी, इसके किसी भी एंगल या फिर एंगल ए या फिर एंगल सी के इक्वल में प्रूफ करेंगे इस वाले एंगल को डी बी सी के डी बी सी को। तो कैसे इक्वल प्रूफ करेंगे, जब इक्वल प्रूफ कर लेंगे तो हम आसानी से easily tan angle D B C की वैल्यू फाइंड कर पाएंगे। तो इसे इस वाले एंगल डी बी सी को कैसे ए या फिर एंगल सी के इक्वल में प्रूफ करेंगे, चलिए देखिए यहाँ पर पहले ट्रायंगल हम लोग ये वाला जिसे मैंने हाईलाइट किया है, जो ये ब्लिंक कर रहा है, ये वाला एंगल ट्रायंगल लेकर के चलेंगे। ट्रायंगल बी डी सी, ये जो ट्रायंगल है बी डी सी, ये वाला ट्रायंगल देखिए हम लोग जानते हैं कि एक ट्रायंगल जो होता है उसके तीनों एंगल का सम जो एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो जो ये ट्रायंगल बी डी सी है जिसपे मैं कर्सर मूव कर रहा हूँ, जिसे मैंने हाईलाइट किया है, इसके तीनों एंगल का सम एक सौ अस्सी डिग्री है। तो चलिए इसके तीनों एंगल्स को प्लस करके लिख लेते हैं और इक्वल में एक सौ अस्सी डिग्री लिख लेते हैं। तो ये हमने लिख लिया है angle B D C plus angle C plus angle D B C ये और is equal to में एक सौ अस्सी डिग्री यहाँ पर, और इसे इक्वेशन नंबर फर्स्ट लेट कर लेंगे। तो फ्रेंड इस ट्रायंगल के मैंने तीनों एंगल को प्लस करके लिख लिया है और इक्वल में एक सौ अस्सी डिग्री लिख लिया है और इसे इक्वेशन नंबर फर्स्ट लेट किया है। अब फ्रेंड देखिए हम यहाँ पर एक ये जो ट्रायंगल है ए बी सी, जिसपे देखिए मैं कर्सर मूव कर रहा हूँ, ये वाला ट्रायंगल लेंगे, ट्रायंगल ए बी सी वाला।
तो ये ट्रायंगल लेंगे। तो चलिए यहाँ पे लिख लेते हैं इन ट्रायंगल ए बी सी। अब देखिए इस जो ट्रायंगल ए बी सी है इसके भी तीनों एंगल का जो सम है वो वन एट्टी डिग्री है। ठीक है, हम लोग जानते हैं कोई भी ट्रायंगल हो उसके तीनों एंगल का सम वन एट्टी डिग्री होता है। तो हमने ट्रायंगल ए बी सी लिया है। अब इसके तीनों एंगल का जो सम है वो वन एट्टी डिग्री है। तो यहाँ पे लिख लेंगे angle A plus angle B plus angle C is equal to one eighty degree. तो ये मैंने लिख लिया है और इसे इक्वेशन नंबर टू लेट कर लिया है। तो चलिए फ्रेंड देखिए यहाँ पर से जो ऊपर वाली इक्वेशन है उसके भी इक्वल में वन एट्टी डिग्री है और जो नीचे वाली इक्वेशन है इक्वेशन नंबर टू इसके भी इक्वल में वन एट्टी डिग्री है। मतलब दोनों इक्वेशन की जो वैल्यू है वो बराबर है। तो इस इक्वेशन को हम दोनों इक्वेशनों को इक्वेटिंग कर लेंगे, मतलब इक्वल में लिख लेंगे इन दोनों इक्वेशन को। तो चलिए यहाँ पर पहले लिख लेते हैं equating equation first and second. तो दोनों इक्वेशनों को इक्वल में लिख लेंगे। तो फ्रेंड मैंने यहाँ पर इन दोनों इक्वेशनों को इक्वल में लिख लिया है। तो क्योंकि इनकी वैल्यू जो है वो बराबर है तो ये आपस में इक्वेशन भी आपस में बराबर हैं। तो चलिए देखिए अब हम लोग देख रहे हैं यहाँ पर से जो इक्वल में कैंसिल आउट हो रहा है उसे कैंसिल आउट कर रहे हैं। तो फ्रेंड देखिए इधर एंगल सी है और इधर भी एंगल सी है, तो ये दोनों ईच अदर कैंसिल आउट हो जाएंगे। ठीक है, आगे देखिए फ्रेंड यहाँ पर से आ, जब आप यहाँ पर ट्रायंगल देखेंगे, ट्रायंगल बी डी सी जिस पे मैं मूव कर रहा हूँ, जो छोटे सा ट्रायंगल जिस पे मैं मूव कर रहा हूँ, ये जो मैंने ग्रीन कलर का हाईलाइट करके रखा है, इस ट्रायंगल को आप देखें। देखिए जो यहाँ पर से आप देख पा रहे हैं एंगल जो डी वाला है, ये एंगल डी वाला, ये एंगल नब्बे डिग्री का है। तो फ्रेंड जरा फोकस करके देखें जहाँ पर मैं कर्सर मूव कर रहा हूँ, ये एंगल नब्बे डिग्री का है डी वाला। तो जो बी डी सी इधर देखिए इक्वेशन में बी डी सी, तो इसकी जगह पर हम लोग नब्बे डिग्री लिख सकते हैं। तो ये मैंने नब्बे डिग्री यहाँ पे लिख दिया है। और फ्रेंड इधर देखिए इसकी राइट साइड में जो एंगल बी वाला है ये भी नब्बे डिग्री है। अगर आप ट्रायंगल बड़ा वाला देखेंगे A B C, triangle A B C, तो इसमें भी जो एंगल बी वाला है ये नब्बे डिग्री है, तो इसकी जगह पर भी हम लोग नब्बे डिग्री लिख सकते हैं। अब देखिए इधर भी एंगल ये बी डी सी नब्बे डिग्री का है और इधर भी एंगल बी वाला जो है वो नब्बे डिग्री का है, मतलब दोनों एंगल आपस में बराबर हैं, तो इन्हें हम लोग कैंसिल आउट कर सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड अब जो बचा है उसे लिख लेंगे। क्या बचा है यहाँ पे, बचा है angle D B C is equal to angle A. तो फ्रेंड यहाँ पर जो एंगल डी बी सी है इसे मैंने इक्वल में प्रूव कर लिया है एंगल ए के। तो फ्रेंड इन दोनों ट्रायंगल को जो मैंने हाईलाइट किए हैं ये आपस में इक्वल हैं। तो फ्रेंड देखिए हमें ये वाले ट्रायंगल लेकर के वैल्यू फाइंड करनी है टेन की डी बी सी। तो हमने डी बी सी एंगल को प्रूफ कर लिया है एंगल ए के इक्वल में। तो चलिए इसे आगे यहाँ पर लिख लेते हैं नेक्स्ट पेज पे।
तो फ्रेंड अभी देखिए मैंने ये प्रूफ किया कि angle D B C is equal to angle A, ये मैंने प्रूफ किया। देखिए हमें टेन डी बी सी की वैल्यू फाइंड करनी है, tan angle D B C. तो हम लोग क्या करेंगे, इस इक्वेशन में दोनों साइड में टेन ले लेंगे। तो पहले आप लिख लें taking ten on the both side. तो इधर मैंने इस इक्वेशन में दोनों साइड में टेन ले लिया है। अच्छा फ्रेंड देखिए अब हम लोग क्या करेंगे, इस ट्रायंगल में हम लोग देखेंगे। अभी मैंने प्रूफ किया कि ये एंगल जो है एंगल ए वाला वो एंगल डी बी सी के इक्वल में है, तो हम लोग एंगल ए लेके चलेंगे। तो इसे मैंने हाईलाइट कर दिया है। अब देखिए यहाँ पर से हम लोग टेन के लिए जानते हैं कि परपेंडिकुलर अपान बेस होता है। तो फ्रेंड अभी देखिए मैंने एंगल यहाँ पर हाईलाइट किया है, तो यहाँ पर परपेंडिकुलर अपान बेस होता है। तो इधर देखिए जरा जो एंगल ए के सामने वाली जो साइड है ये फिर परपेंडिकुलर है। हम लोग जानते हैं कि जो भी एंगल हम लोग लेकर चलते हैं उसके ठीक अपोजिट सामने वाली जो साइड होती है वो परपेंडिकुलर होती है। तो एंगल यहाँ पर ए लिया है तो इसके सामने वाली साइड परपेंडिकुलर ये वाली हो जाएगी। तो ये मतलब यहाँ पर परपेंडिकुलर है थ्री सेंटीमीटर, और हम लोग जानते हैं कि यहाँ पर से जो बी वाला एंगल है ये नाइन्टी डिग्री है, तो इसके सामने वाली साइड ये हाइपोटेनियस हो जाएगी और बची हुई साइड फिर ए वाली बेस है। तो फ्रेंड यहाँ पर हमने परपेंडिकुलर पता कर लिया थ्री सेंटीमीटर, बेस पता कर लिया फोर सेंटीमीटर। आ जाइए परपेंडिकुलर की जगह पर यहाँ पर थ्री सेंटीमीटर, बेस की जगह पर फोर सेंटीमीटर रख देंगे। तो ये फ्रेंड तो ये वैल्यूज हमने रख दी है। तो फ्रेंड यहाँ पर से देखिए हमसे टेन बी डी सी की वैल्यू फाइंड करने के लिए कह रहा था, तो हमने angle tan B D C की वैल्यू फाइंड कर दी है जो कि थ्री अपान फोर है। तो फ्रेंड हमने यहाँ पर पार्ट वन सॉल्व कर लिया है। तो चलिए यहाँ पर अब हम लोग पार्ट टू के लिए आगे इसे सॉल्व करते हैं। तो फ्रेंड अब हमने ये पार्ट वन सॉल्व कर लिया है, अब हम पार्ट सेकेंड इसका सॉल्व करेंगे। देखिए पार्ट सेकेंड में हमें sine angle D B A की वैल्यू फाइंड करनी है। मैं आपको angle D B A highlight करके दिखाता हूँ इस ट्रायंगल में। तो फ्रेंड देखिए ये जो ट्रायंगल में हाईलाइट कर सॉरी एंगल जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ ये डी बी ए है। देखिए डी बी ए ये वाला एंगल हमें लेकर के चलना है साइन के साथ में वैल्यू फाइंड करने के लिए। तो हमें साइन डी बी ए की वैल्यू फाइंड करके बतानी है इस वाले एंगल के लिए। तो लेकर के तो फ्रेंड हम लोग क्या करेंगे, इस एंगल डी बी ए को भी क्या करेंगे, या फिर एंगल ए या फिर एंगल सी के इक्वल में पहले प्रूफ करेंगे, क्योंकि अब जब प्रूफ कर पाएंगे तो हम लोग इसकी आसानी से वैल्यू फाइंड कर पाएंगे। तो कैसे प्रूफ करेंगे, क्या करना है, देखिए मैं फिर से एक बार बता रहा हूँ। जो एंगल डी बी ए है इस एंगल को प्रूफ करना है या फिर एंगल ए के या फिर एंगल सी के इक्वल में। तो कैसे प्रूफ करेंगे चलिए देखते हैं।
तो फ्रेंड यहाँ पर देखिए ये वाला जो ट्रायंगल मैंने लिया है यहाँ पर ए बी डी, ये वाला ट्रायंगल पहले पहले मैंने लिया है, यहाँ पर मैंने लिख दिया है ट्रायंगल ए बी डी। तो हम लोग जानते हैं कि कोई किसी भी ट्रायंगल्स के तीनों एंगल का सम वन एट्टी डिग्री होता है। तो चलिए यहाँ पर जो एंगल सॉरी जो triangle D B A B D है, ए बी डी जो लिया है, इसके तीनों एंगल को प्लस करके लिखेंगे और इक्वल में वन एट्टी डिग्री लिखेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, ये मैंने लिख लिया है angle A D B plus angle D B A plus angle A is equal to one eighty degree, क्योंकि हम लोग जानते हैं किसी भी ट्रेंगल्स के तीनों एंगल का सम वन एट्टी डिग्री होता है। तो हमने यहाँ पे triangle B D A sorry A B D लिया है। तो चलिए अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ट्रेंगल लेंगे ए बी सी, ये बड़ा वाला ट्रेंगल लेंगे ए बी सी। तो देखिए जिस पे मैं कर्सर मूव कर रहा हूँ ए बी सी, ये वाला ट्रेंगल लेंगे। तो इसके तीनों एंगल का सम वन एट्टी डिग्री है। तो यहाँ पे लिख लेंगे angle A plus angle B plus angle C is equal to one eighty degree और इसे इक्वेशन नंबर टू लेट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड ऊपर वाली इक्वेशन की भी वैल्यू वन एट्टी डिग्री है और नीचे वाली इक्वेशन की भी वैल्यू क्या है, वन एट्टी डिग्री है। दोनों इक्वेशन आपस में क्या इनकी वैल्यू इक्वल है, तो दोनों इक्वेशनों को हम लोग आपस में इक्वेटिंग करके लिख लेंगे, मतलब इक्वल करके लिख सकते हैं। तो यहाँ पर लिख देंगे equating equation first and second. तो इस इक्वेशन को हम लोग दोनों ऊपर वाली इक्वेशन को इक्वल करके लिख लेंगे। तो ये मैंने इक्वल करके लिख लिया है। तो हम लोग फ्रेंड देख रहे हैं एंगल ए लेफ्ट साइड में भी है, एंगल ए राइट से राइट साइड में भी है, तो ये दोनों ईच अदर कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो फ्रेंड अगर आप देखें यहाँ पर जो ट्रायंगल ए बी डी है ये वाला जिसपे मैं कर्सर मूव कर रहा हूँ, तो इसमें जो एंगल डी है ये वाला angle angle A D B, देखिए जहाँ पर मैं कर्सर मूव कर रहा हूँ ये एंगल नाइन्टी डिग्री का है डी वाला, ठीक है, इधर ए डी बी। तो यहाँ पर देखिए लेफ्ट साइड में जो एंगल मैंने यहाँ पे लिखा है ए डी बी, ये वाला एंगल फिर नाइन्टी डिग्री का है, ठीक, ये मैंने लिख दिया है यहाँ पर इसकी वैल्यू। इधर देखिए राइट साइड में अगर हम लोग ट्रायंगल देखें ए बी सी, ये बड़ा वाला ट्रायंगल देखें तो यहाँ पर जो एंगल बी वाला है ये नाइन्टी डिग्री का है, तो राइट साइड में हम लोग एंगल बी वाला नाइन्टी उसकी जगह पर नाइन्टी डिग्री में हम लिख सकते हैं। तो इधर देखिए ये जो ट्रायंगल है ए डी बी इसकी भी वैल्यू नाइन्टी डिग्री है, और इधर जो सॉरी ट्रायंगल नहीं एंगल, इधर एंगल जो ए डी बी है इसकी भी वैल्यू नाइन्टी डिग्री है, और इधर एंगल जो राइट साइड में बी है इसकी भी वैल्यू नाइन्टी डिग्री है। तो ये ईच अदर कैंसिल आउट हो जाएंगे, बराबर है आपस में। अच्छा फ्रेंड अब जो बचा है उसे लिख लेते हैं। यहाँ पर बचा है ए यहाँ पर angle D B A is equal to angle C. तो फ्रेंड ये हमने क्या किया है, इस डी बी ए को हमने प्रूफ कर लिया है एंगल सी के इक्वल में। तो फ्रेंड इसे मैंने हाईलाइट किया है, एंगल डी बी ए को प्रूफ किया है इस वाले एंगल को एंगल सी के इक्वल में। तो चलिए फ्रेंड यहाँ पर ये जो हाईलाइट किए ये आपस में दोनों एंगल इक्वल में है, ये बात मैंने अभी प्रूफ कर दी है। देखिए ये प्रूफ किया है angle D B A equal to angle C. तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। तो फ्रेंड देखिए ये अब मैंने अभी प्रूफ किया है angle D B A is equal to angle C. तो फ्रेंड देखिए हमें साइन क्या करना है, साइन डी बी ए की वैल्यू फाइंड करनी है। तो हमें दोनों साइड में साइन लेना पड़ेगा। तो मैंने दोनों साइड में इसके साइन ले लिया है। इस लाइन से पहले आप लिख लें taking sine on the both side, दोनों साइड में साइन लेने पर। तो मैंने दोनों साइड में साइन ले लिया है। तो फ्रेंड देखिए हमें यहाँ पर से इसकी वैल्यू फाइंड करनी है, तो sine angle D B A की। तो हम लोग क्या करेंगे, साइन सी की वैल्यू फाइंड कर लें, साइन सी की साइन एंगल सी की वैल्यू फाइंड कर लें, वो इसके इक्वल में ही होगी। तो चलिए क्या करेंगे, इसके लिए हम लोग पहले वैल्यू फाइंड कर लेंगे। तो ये हमने ट्रायंगल ले लिया है। देखिए अभी मैंने प्रूव कर दिया जो एंगल सी वाला है ये एंगल डी बी ए के इक्वल में है। तो क्या करेंगे, देखिए हम लोग साइन के लिए जानते हैं परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज होता है, ठीक है भाई। तो क्या करेंगे, देखिए ए एंगल सी लिया, इसके सामने वाली साइड परपेंडिकुलर हो जाएगी। ये जो एंगल बी वाला है ये राइट एंगल है, इसके सामने वाली साइड हाइपोटेन्यूज हो जाएगी। बची हुई नीचे वाली साइड ये क्या हो जाएगी, बेस हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पर से क्या है, हमें परपेंडिकुलर पता है, बेस भी पता है और हाइपोटेन्यूज पता नहीं है। तो भाई हाइपोटेन्यूज की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। इसके लिए फार्मूला हम लोग जानते हैं क्या होता है, हाइपोटेन्यूज is equal to होता है अंडर रूट के अंदर परपेंडिकुलर का स्क्वायर और बेस का प्लस बेस का स्क्वायर। तो देखिए परपेंडिकुलर फोर है, बेस थ्री है, ये दोनों वैल्यूज यहाँ पे रख देंगे। तो फ्रेंड परपेंडिकुलर की जगह पर फोर, बेस की जगह पर फोर मैंने पुट कर दिया। इसे थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेंगे, अंडर रूट के अंदर तक सिक्सटीन प्लस नाइन आ जाएगा। इसे थोड़ा प्लस कर लेंगे, अंडर रूट के अंदर ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। फ्रेंड हम लोग जानते हैं ट्वेंटी फाइव जो होता है फाइव का स्क्वायर होता है, ठीक है। तो स्क्वायर से अंडर रूट कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पर फाइव बचेगा। तो फ्रेंड यहाँ पर हमने हाइपोटेन्यूज की वैल्यू पता कर ली है, फाइव है, तो रख देंगे। अगर फ्रेंड आप इसे नोट डाउन करना चाहते हैं तो नोट डाउन कर लें, मैं इसे इरेज कर देता हूँ। हमें हाइपोटेन्यूज की वैल्यू चाहिए थी, हमने फाइंड कर ली जो कि फाइव मिली है, ठीक है। तो चलिए अब फ्रेंड क्या करेंगे, देखिए इसमें वैल्यू रख देते हैं। परपेंडिकुलर आप देख सकते हैं फोर है तो फोर रख देंगे, अपान हाइपोटेन्यूज की वैल्यू अभी फाइंड की जो कि फाइव है, तो यह हमने फाइंड कर ली है। तो फ्रेंड देखिए हमसे क्वेश्चन में sine angle D B A की वैल्यू फाइंड करने के लिए कह रहा था, तो हमने Sine angle D B A की वैल्यू फाइंड कर ली है, जो कि हमें फोर अपान फाइव मिली है। तो फ्रेंड अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दें। ऐसी मोर वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल की प्लेलिस्ट पर विजिट करें। अगर आप चाहते हैं कि नेक्स्ट आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिले तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। तो फ्रेंड मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ में, तब तक के लिए ओके, thank you.